यूट्यूब पर आपको youtuber बनने से रिलेटेड हजारों वीडियो मिल जाएंगी, बट मैं आपको गारंटी दे रहा हूं कि जो सीक्रेट आपको इस वीडियो में पता चलेंगे वो सीक्रेट आपको आज तक किसी ने भी नहीं बताए होंगे, इसलिए इस छोटी सी वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। अगर आप भी एक प्रोफेशनल youtuber बनना चाहते हैं और अच्छा खासा पैसा कमाना चाहते हैं, बट आपको समझ नहीं आ रहा कि कैसे अपने यूट्यूब कैरियर को मैनेज करें, तो आपको ये फोर पॉइंट समझने होंगे, तभी आप इन्हें अपनी वीडियोज में अप्लाई कर पाएंगे। So don't waste your time, let's start video. Point number one, जो हर सक्सेसफुल youtuber की यूट्यूब जर्नी का सबसे बड़ा रोल होता है, तो वो है नो योर फील्ड। मेरा मतलब है अपनी नीच के बारे में अच्छे से जानकारी होना। तो देखिए, मैं आपको एक एग्जांपल से समझाता हूँ कि आपको नॉलेज है हलवाई की और आपसे हम कहें कि आप एक अच्छे सिंगर बन जाओ, तो आपसे उतना अच्छा नहीं हो पाएगा जितना अच्छा आप उम्मीद कर रहे हैं। इसलिए जिस फील्ड में आपको अच्छी नॉलेज है उसी फील्ड को चूज करें, या फिर आप एक्स्ट्रा मेहनत करके नई नीश भी चुन सकते हैं, बट आपको उसमें ज़्यादा एफर्ट्स देने पड़ेंगे और हो सकता है शुरुआत में आपकी वीडियो viral भी नहीं जाएंगे। पॉइंट नंबर टू, अच्छे से कंटेंट की स्क्रिप्ट राइटिंग करना। ये एक ऐसा पॉइंट है जिस पर हर कोई ध्यान नहीं देता और यही 90% youtuber को सफल नहीं होने देता। इसलिए वर्ड बाई वर्ड बिना किसी ज़्यादा चोचलेबाजी के अपने टॉपिक को एक अच्छे से सिंपल और इंटरेस्टिंग तरीके से ऑडियंस के सामने रखना चाहिए, इससे लोग अच्छे से आपके टॉपिक को समझें और आपकी वीडियो पर लंबे टाइम तक बने रहें। पॉइंट नंबर थ्री, YouTube videos में हर छोटी से छोटी चीज़ की अपने आप में एक बड़ी भूमिका होती है, बट आपकी वीडियोज में एक ऐसा भी secret पॉइंट है जो आपकी चैनल की ग्रोइंग और पॉपुलैरिटी में साफ नजर आएगी। तो हम बात कर रहे हैं आपकी वॉइस के बारे में। जी हाँ, अगर आपकी वीडियोज में एडिटिंग में कुछ कमी है तो लोग कहीं ना कहीं एडिटिंग के साथ कंप्रोमाइज कर लेंगे, बट जब आपकी वॉइस ही इंटरेस्टिंग नहीं है, समझो गई भैंस पानी में। इसलिए कुल मिलाकर अपनी वॉइस की रिकॉर्डिंग और एडिटिंग पर फोकस रखें, क्योंकि 70% वीडियो का viral होना उसकी वॉइस पर ही टिका होता है। अगर आपको वॉइस एडिटिंग के बारे में फुल वीडियो चाहिए तो कमेंट जरूर करें। पॉइंट नंबर फोर, हमने वीडियो में निश स्क्रिप्ट और वॉइस को तो अच्छे से समझ लिया, बट एडिटिंग को भी समझ लेते हैं। तो देखिए, एडिटिंग मैटर करती है आपकी वीडियो के टाइप पर। अगर आपकी फेस वाली वीडियो है तो आपकी एडिटिंग थोड़ी बहुत से काम चल जाएगा, लेकिन अगर आपकी वीडियो बिना फेस वाली है तो आपको एडिटिंग पर अपना मेन फोकस रखना होगा, जिससे कि ऑडियंस को आपकी वीडियो देखने में इंटरेस्टिंग लगे। और हाँ, आपका कंटेंट भी ओरिजिनल होना चाहिए, ये नहीं कि आप एडिटिंग के चक्कर में किसी की भी वीडियो उठाकर उसमें चिपका दो। ऐसा करने से आपकी वीडियोज में कॉपीराइट क्लेम या कॉपीराइट स्ट्राइक आ जाएगी, इससे आपकी करी कराई मेहनत पर पानी फिर जाएगा।